Swiss psychiatrist doctor Carl Jung का कंट्रीब्यूशन सिर्फ साइकोलॉजी की फील्ड में ही नहीं, बल्कि उन्होंने philosophy, literature, spirituality, astrology, mythology, theology और हार्ड साइंस जैसे एरियाज में कुछ ना कुछ यूनिक चीज दी है। इतनी सारी फील्ड्स की नॉलेज होने की वजह से वो इन सब अलग लगने वाली फील्ड्स के बीच कई सिमिलर पैटर्न्स भी ढूंढ पाए, जिस वजह से वो बाकी साइकोलॉजिस्ट से अलग ये बोलते थे कि सिर्फ साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट्स और मेथड्स को यूज करके हम साइकोलॉजिकल और एग्जिस्टेंशियल ट्रुथ को नहीं समझ सकते, क्योंकि हमारे सोल का हमारी साइकी में बहुत बड़ा रोल होता है। युंग ऐसे कई शुरुआती एक्सपर्ट्स में से एक थे जिन्होंने इंसान की साइकी और हमारी रिलीजियस इंस्टिंक्ट को इतना डीपली स्टडी करा था। कई कॉन्सेप्ट्स जो हम डेली लाइफ में यूज करते हैं, जैसे introvert, extrovert, personality types, collective unconscious और आर्केटाइप्स, ये कॉन्सेप्ट्स भी युंग ने ही ढूंढे और पॉपुलराइज करे थे। जो भी इंसान बहुत क्रिएटिव होता है उसे साइंस और रिलीजन दोनों की अच्छाइयां और बुराइयां पता होती हैं और उसमें मेटाफिजिकल ट्रुथ को जानने की भी इच्छा होती है। ऐसा इंसान कार्ल युंग की टीचिंग्स की तरफ हमेशा अट्रैक्ट होता है। इसलिए ये एपिसोड ऐसे ही कई क्यूरियस लोगों के लिए है जो रियलिटी के एक डीपर सच को जानना चाहते हैं। Lesson one, a good life is incomplete without darkness. Psychology में इस क्वेश्चन के बारे में बहुत बात होती है कि ये खुशहाल लाइफ कैसे जिएं और जिंदगी को जीने लायक कैसे बनाएं, लेकिन ज्यादातर केस में लाइफ की बस अच्छी साइड की बात होती है कि कैसे भी करके हम लाइफ में से सारा पेन और सारा दुख कैसे निकालें। लेकिन युंग के हिसाब से ये एक अच्छी लाइफ की नहीं बल्कि एक अधूरी जिंदगी जीने की रेसिपी है, क्योंकि रियलिटी में उतार चढ़ाव, दुख दर्द और फेलियर्स हर नेगेटिव चीज ही हमारी ग्रोथ की पोटेंशियल होती है। अगर हम कभी कुछ गलती नहीं करेंगे और हमें उसके नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस नहीं झेलने पड़ेंगे तो हम कोई भी लेसन सीखेंगे कैसे? Lesson two, the importance of telling your story. Jung बोलते हैं कि दुनिया में इतनी प्रॉब्लम्स और इतनी बुराई इसलिए है क्योंकि लोग अपनी स्टोरी नहीं सुना पा रहे, और एक इंसान लोनली इसलिए नहीं फील करता कि उसके आसपास लोग नहीं हैं, बल्कि इसलिए क्योंकि वो उन बातों को नहीं बोल पाता जो उसे जरूरी लगती हैं, या फिर जिन बातों को वो बोलना चाहता है उन्हें दूसरे लोग बुरा मानते हैं। अपने सच को दबाकर जीना बिल्कुल ऐसा हुआ जैसे आप अपने हाथ या अपने पैर काट कर जीने लगो। अगर आपको अपनी स्टोरी नहीं पता, आपको अपने बचपन की मेमोरीज ढंग से नहीं याद, आप अपने एंसेस्टर से बहुत दूर हो चुके हो और आप बहुत सरफेस पर लाइफ जीते हो, तो वो गाना जो आप गाने के लिए इस दुनिया में आए थे वो कभी भी किसी कान तक पहुंच ही नहीं पाता, ना ही इवन आपके खुद के। Lesson three, living the unlived life. Jung ने एक बार बोला था कि एक फैमिली की सबसे बड़ी ट्रेजेडी वो होती है जब बच्चे अपने पेरेंट्स की अनलिव्ड लाइफ जीने लगते हैं, यानी जब पेरेंट्स खुद अपने आप को हील ना करने की वजह से अपने सपनों और दूसरों की एक्सपेक्टेशंस को पूरा नहीं कर पाते तब वो अपने यही सपने अपने बच्चों से पूरा कराने लगते हैं। अगर एक पेरेंट पर हमेशा प्रेशर डाला गया था कि वो सर्टेन जॉब ले और घर में बहुत पैसे लाए, तब वो ट्रॉमेटिक पेरेंट अपने दिमाग में बैठी इसी अनफुलफिल्ड विश के बेसिस पर अपने बच्चों को जज करने लगते हैं और उन्हें भी वही जॉब या करियर ऑप्शन चूज करने के लिए फोर्स करने लगते हैं जो उन्हें सही लगता है, जिस वजह से एक बच्चा अपने टैलेंट्स ढूँढने और खुद का पर्पस पूरा करने के बजाय अपने पेरेंट्स का पर्पस पूरा करने लग जाता है। ऐसे ना तो एक बच्चा बड़े होने पर कभी खुद खुशी ढूंढ पाता है और ना ही उसके parents. Lesson four, history is in our blood. Carl Jung के हिसाब से हिस्ट्री कोई ऐसी चीज नहीं है जो मोटी मोटी बुक्स में है, बल्कि वो अभी भी हमारे खून में जिंदा है। वो बोलते हैं कि इंसान कोई ऐसी मशीन नहीं है जिसकी फंक्शनिंग सिचुएशन के अकॉर्डिंग बदली जा सकती है इस होप के साथ कि वो वैसे ही काम करेगा जैसे वो पहले कर रहा था। वो अपनी पूरी हिस्ट्री अपने साथ लेकर चलता है। उसके पूरे स्ट्रक्चर में ही इंसान का इतिहास लिखा पड़ा है। यानी जितना आप अपने और दूसरे लोगों के बारे में अपने अंदर झांकने से समझ पाते हो, उतनी इन्फॉर्मेशन आपको किसी भी बुक में नहीं मिलेगी। हर हिस्ट्री बुक बस आपको ड्राई फैक्ट्स बता देती है, जिस वजह से हमें भी उसे याद रखने के पीछे कोई सॉलिड रीजन नहीं दिखता। इवन सोते हुए आपका एक गहरा सपना ही इस बात का प्रूफ है कि आपके अंदर कई ऐसी चीजें चल रही हैं और कई ऐसे लोग जी रहे हैं जो आपको हर समय गाइड करने की कोशिश कर रहे होते हैं। इसलिए अगर आप मानव इतिहास को डायरेक्टली एक्सपीरियंस करना चाहते हो तो खुद के अंदर जाओ, मेडिटेट करो, अपने सपनों को इंटरप्रेट करो, योगा करो या फिर अपने हर थॉट या फीलिंग को ऑब्जर्व करो। Lesson five, life begins at forty. Usually 40 से 50 साल की उम्र में लोग एक डार्क फेज से गुजरते हैं जिसे बोलते हैं मिड लाइफ क्राइसिस। ये एक साइन होता है कि वो अब अपनी लाइफ के एक ऐसे फेज में आ चुके हैं जहाँ उन्हें अपने जीने के तरीके में चेंज लाने की जरूरत है। jungian psychology बोलती है कि हर इंसान की लाइफ के फर्स्ट हाफ में उसका काम होता है अपनी ईगो और अपने बिलीफ्स को फॉर्म करना, लेकिन लाइफ के सेकंड हाफ में उसे इन्हीं चीजों से दूर जाना होता है। पहला फेज ग्रोइंग डाउन या फिर ग्राउंडिंग के लिए होता है और दूसरा फेज ग्रोइंग अप के लिए। डाउनवर्ड ग्रोथ को ऐसे समझो जैसे एक पौधा बड़े होने से पहले अपनी जड़ों को धरती की गहराइयों में भेज रहा हो। इस प्रोसेस से वो पौधा एक सॉलिड फाउंडेशन बना पाता है, जिससे बाद में जब वो बड़ा होता है तब उसकी जड़ें उसे सीधा रखती हैं और तेज हवा के झोंकों से बचाती हैं। सिमिलरली युंग बोलते हैं कि हर इंसान लगभग 40 साल तक बस रिसर्च करता है और दुनिया के मैकेनिज्म को समझता है और सिर्फ इसके बाद उसे एक आइडिया मिल पाता है कि दुनिया में चल क्या रहा है। Lesson six, in every disorder there is a secret order. ये लेसन बहुत कम लोग समझ पाते हैं क्योंकि ये आपको हर चीज में उसका ऑपोजिट देखने के लिए मजबूर करता है। जैसे हम चाँद को सूरज से और जीने को मरने से तो रिलेट कर लेते हैं, लेकिन जब बात आती है उन लोगों में अच्छाइयां ढूँढने की जिन्हें हम हेट करते हैं और बिल्कुल गलत समझते हैं, ये काम आसान नहीं होता। लेकिन अगर आप वाइज बनना चाहते हो तो अपने दुखों में भी खुश होने के रीजंस को ढूंढो और हर बुरे इंसान में अच्छाई। Lesson seven, your heart knows the answer. Jung बोलते हैं कि हर कोई अपनी बीइंग के डीपेस्ट हिस्से में ये बात जानता है कि उसे कहाँ जाना चाहिए और क्या करना चाहिए, लेकिन कई बार ये पागल जिसे हम मैं बोलते हैं, ये कुछ इस तरह से बिहेव करने लगता है कि हमारी वो इनर वॉइस अपनी प्रेजेंस हमें फील नहीं करा पाती। आपका विजन तभी क्लियर होगा जब आप अपने दिल में झांकोगे। जो बाहर देखता है वो सपने देखता रह जाता है, लेकिन जो अपने अंदर देखता है वो उठ जाता है। इसलिए जब भी आप किसी डाउट में हो तब उसी आवाज को फॉलो करो जो आपकी ईगो के अगेंस्ट जाकर आपको मुश्किल लेकिन सही रास्ता लेने को बोल रही होती है। Lesson eight, deal with your own shadow to handle others. Jungian psychology में एक कॉन्सेप्ट होता है जिसे बोलते हैं शैडो, यानी हर वो ख्याल, बिलीफ या क्वालिटी जिसे हम बुरा मानते हैं और उसे हमारी ईगो रिजेक्ट कर देती है, तब हम उन रिजेक्टेड हिस्सों को दूसरे लोगों पर प्रोजेक्ट करने लगते हैं। इसलिए युंग के हिसाब से अगर कोई इंसान आप पर अपना गुस्सा निकालता है, आपको बुरा भला बोलता है और आपको डीमोटिवेट करता है, तो ऐसे इंसान से डील करने का बेस्ट तरीका होता है पहले खुद के अंदर मौजूद अब्यूजिव, इरिटेटिंग और डीमोटिवेटेड क्वालिटीज को फेस करना और उन्हें एक्सेप्ट करना। जिस तरह से पुलिस को एक चोर को पकड़ने के लिए चोर की तरह ही सोचना पड़ता है, वैसे ही आप बुरे लोगों से डील कर सकते हो अपने अंदर की बुराई से डील करके। लेसन नाइन, स्टॉप प्रोजेक्टिंग। ये लेसन एट से ही रिलेटेड है। युंग अपने एक कोट में बोलते हैं कि सबसे अच्छा पॉलिटिकल, सोशल और स्पिरिचुअल काम ये है कि आप अपनी शैडो की प्रोजेक्शन दूसरे लोगों से हटा लो। हर वो चीज़ जो हमें दूसरों के बारे में इरिटेटेड फील कराती है, उससे हम सेल्फ अवेयरनेस हासिल कर सकते हैं। अगर आपको किसी की बात या आइडियोलॉजिकल डिफरेंस पर गुस्सा आता है तो ये चीज़ उनके बारे में कम और आपके बारे में ज़्यादा बताती है। इसलिए अपनी फीलिंग्स को दूसरों पर प्रोजेक्ट करना बंद करो और दुनिया को बेहतर बनाने के लिए पहले खुद को ठीक करो। Lesson ten, a healthy man doesn't torture others. Carl Jung बोलते हैं कि जो भी इंसान दूसरों को दुख देता है वो डीप इनसाइड खुद भी दुखी ही होता है, क्योंकि ऐसे इंसान की कॉन्शियस अवेयरनेस इतनी कम होती है कि वो हर इंसान और जीव जंतु को अपने से अलग मानता है। वो ना तो अपनी लाइफ की रिस्पेक्ट करता है और ना ही दूसरों की। लेकिन दूसरी तरफ एक ऐसा इंसान जिसने अपने पुराने घाव भर लिए हैं और अपने साइकोलॉजिकल ट्रॉमास को हील कर लिया है, वो ये बात समझता है कि उसमें और किसी भी दूसरे इंसान या जानवर में ज़्यादा फर्क नहीं है। उनकी रेस, जेंडर, कास्ट या रिलीजन हर चीज़ एक इल्यूजन है और अगर कोई इंसान दूसरों को भी अपना ही पार्ट समझे तो नेचुरली वो दूसरों को दुख नहीं बल्कि बस प्यार ही देता है। इसलिए हमें भी यही कोशिश करनी चाहिए कि हम दूसरे लोगों में खुद को ढूंढ पाएं और खुद में दूसरे लोगों को।